कार्थिक के महिने की दीपावली पर्व लोग काते हैं दीपावली एक दिन की है श्यू महापुराण की तथा में इसकंद पुराण के अंतरगत सास्त्रों में बढ़ना नाता है कि देव दीपावली में भी पीछे पच्छवीगानिस्थान का फल मिलता है और कार्थिक महिने नहींद इस अमावस्यय से अंतरगत्व फ्यसके नि पाचROशी से इसी दीपावली महापुरुक आदन एक य ह Africans दीपावली महापरव में हम क्या कर सकते हैं कि अब आपको कहा कि सारी दुनिया लच्ष्मी को चाहती है वसी तना चाहती हूं कि महादेव के प्रति भगवान के चरणों के प्रति आपका विश्वास जहां पर बड़ा आतका विश्वास जहां प्रवल हुआ लच्छमी जी का तिये महापर में हमेशा खड़ी हो और तुमारे गर में हरपनत में कि पूजन का विधान बताते हुए स्वयम शास्त्रमणन करता है अमारे यां दन तेरस के दिन की जो पूजन है उस दन तेरस के दिन की पूजन में आप अपने घर में चितनी भी आप लच्छमी की पूजन जवाब करें दीपावली की पूजन करें उसमें महरत देखिये मना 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 कोई महरत लिखा हुआ है उसका इसमर्ण करने में रूप चौदस की पूजन करने में पढ़वा की पूजन करने में दूज की पूजन करन में आपको मौर्थ की जरुवत नहीं है आप तो प्रदोष का शाम का जो प्रदोष का समय होता है उस समय पर बड़े प्रेम के साथ में आनंद के साथ में एक सुंदर आनंद से अगर घर में मारवल या कोटा फर्स वगर अलगा हो तो कपड़े से ही पोच लो और अगर अगर करें पिए कि फेंद यसकन के जगाप पर फूड़ा सा लीप पर या कपड़ा फेर पर वा आनंद के साथ संदर चोब भूड़ ली चीए और चोपपूरorg रुधा तीक दाना या गेहूं का दाना रख रुफकर लुशा पर फिक चोरंग के पाटा जो भी आप लगशका कर उसको रखकर एक बस दर्विश्व बस्तर विचार्यार अगया सवस्तिख कंकु के रोली का एक ⁉स्थिग बनाई बना कर इसको ठाली में गर कपड़ा रखो कर घर में कोई चान्दी का सिक्षा हो थांदी का कौह प्ल Councillor पॉइन तो अपना जो हब 一 इस इस का दो को जो भी सुख वोड़ निएद गोर कर उसको जो मोली आती है लक्षा बावा को खाली ने रखकर सुन्दरानन के साथ में माता लक्षमी का समर्ण करते हुए साथ दिये घी के लंबी बाती एक दिया तेल का दिया लक्षमी जी के लेटेंट इसे लक्षमी जी को जा पूजन करने बेटोगे तो लक्षमी जी का मुका बाप की और होगा तिना हमेहां एसे BRIAN हो तो दिया हाए कैसे मतलब कि मतलब आप जब कमदने बेटोगे तो आपकता सीधान उगां लक्षमी जी का फोड़कत पूंश उटे हाथ ककर कर दीप लएक उड़, अब रोली मोली हल्दी हल्दी की गांड अमर वे कमल गटा खड़ा गड़ा गुड़ ये सब सामगली रखकर कुछ भूग लगाने की सामगली कुछ धूब बद्यादि इत्र आजिक सामगलिया रखकर हुष्पादिक रखकर कुछ क्वाइं तुमने रखा है साथ उदिये उल्टे हाथ पर तेल का दिया जलाकर पूजन की ठाली में जो सामगरी रखी है जल का छिटा देकर बड़े प्रेम के साथ वस्तर समर्पित करकर और रोली चंदन मोली हल्दी जो भी है महंदी आधिक सब सामगरी समर्पित करकर पांच अमर्बिल के तुकड़े साथ कमल गटा पांच अमर्बिल के तुकड़े साथ कमल गटा पांच अल्दी की गठान ये सब आपने हातों में लेकर मालच्मी से प्राथना करकर कुबरिश्वर महादेव से विंती करकर शिव की अराधना करकर नारैन की अराधना करकर दाम कुंकु रौली जो सिक्खे के ऊपर दीरे-दीरे करकर दाले अचरा हल्दी धीरे-धीरे करकर उस पर डाले लाले और जो साथ दिये आप भोग लगाने के बाद तरशाद रखने के बाद में फिर जब साथ दिये जो तुमने थालिमा लिये हैं प्लेट लेए हैं उससे माता लच्मी की आर्टा कुबरिश्वर महादेव का इसमर्न करकर आर्टी करिये आर्टी रगद उपर आर्टी को लेना जो लिपसार तर अलच्मी से प्रातना करिये मा मैंने कुबरिश्वरबावा से विनय करी है मैंने कुबर वहिनारी से विनय करी है मा आप नारएण के सांथ कुबर के सांथ रिद्धी सिद्धी के साथ गणेजी महराज के साथ आप मेरे घर में पधार के धनतरस रूप चौदस दीपावली पड़मा दूर ये पांच दिन इगर और पांच दिन देव दीपावली के अम उसका भी वर्णन करेंगे तीसरे दिन की पथा में एक बेल पत्री एक पीला च भगवान संकर की शिविलिंग पर समर्पित करने का प्रयास का परन्तु ये बेल पत्री पीला चावल और एक कमल गट्टा ये पांच दिन तो तुम ये दीपावली के परवके और पांच दिन तो पच्विगन आएगा पूर निमा का समय जवाएगा उस समय अगर आपने य आपको कभी कहना नहीं कड़ेगा किसी की आगे कि भीया मुझे पांसो की जड़वात है तेरी जेव और तेरा घर भराएगा अगर बाबाबा से प्राफनाम यही करते हमेशा करते हैं किसी इस्प्री की गोद खाली ना रहे और किसी पूरूज की जेव बाबाबा बरता करना ते इक प्ली फिला अठीका चावल एक जाना चावल और एक जंके मोलो कमल अलका माल हम एक भगवान संकर के सुमर्पित करिए बड़े बाउटे साथ में आनंद के साथ और दिल से वावा से को पांच दिल यही आइए जीपावली कि समय पे धंतेरस रूप ज़ाज और उदर भी जब पूर निमा आईगी उसके पहले उसका वर्णा नम कर देंगे परिदाबाद की कथा में यह पांच दिन इधर के पांच दिन उदर बड़े प्रेंट से बाबा की यह पवित्र वित्र आज धन तेरस के पूजन का पने विधान जाना का दामोदर मास कार्तिक मास के पवित्र वुसर पर धन तेरस रूप चवदस दीपावली पढ़वा और दूज कैसे यह दीपावली महापर्व मनाया जाए कैसे यह दीपावली महापर्व का आनन हमारे जीवन में सुक प्रदान करें लच्मी का दीप तभी भी गोल बत्ती का नहीं होता लच्मी का दीप हमेसा लंबी बत्ती का होता हमेसा लंबी बत्ती का होता हमेसा लंबी बत्ती का होता है श्यों महापुरान की कथा करती है बाती जो लगाई जाती है दीपावली पर लगाओ चाहे आप धन तेरस पर लगाओ चाहे बढ़वा पर लगाओ चाहे दूच पर लगाओ बातिया में सा लंबी होना चाहिए लंबी बातिया चाहे तेल की लगा रहे हो चाहे घी की लगा और भाव से बेकुंट यह चुन्दर रूप 14 की जो पूजन का विधान है आपको धनतेरस की पूजन का जो विधान बताया था धनतेरस की पूजन का जैसा विधान था पहुचकर पाटे को बिच्छा कर चोब पूर कर जिस ठाली में आपने स्वस्तिक बनाकर जो सिक्का रख कर उसकी पूजन अर्चना करना है वैसी की वैसी ही जैसा है पहले कल कहा गया रोली चावल हल्दी मोली मेहंदी सिंदूर आदिक सब चड़ाते हुए और साथ में दो दीप लगेंगे रूप 14 के दिन दो दीप एक घी का लंबी बत्ती का जो लच्छमी जी के काि से दियाद पर हो दूसरा दी भेगा यह का धीप आठे का यहीड और तेल का डीप यहाद त्यप लगएकगा वह थड़ा सब्ड़ा लेना उसमें चार लंबी भी बत्तियां रखना सर्सो का तेल या मीठा तेल या तिली का तेल जो भी मिल जा इसके अंदर डाल लेना चार बत्ति ये लचमी जी के लिफ्ट एंड की उराई उसी आटे का तेल का जो दिया रहेगा उसके अंदर या तो पीली सर्सो या काली सर्सो जो राई होती है सर्सो ह को थोड़े से दाने उसमें डाल दिये जाते हैं लच्वीं जी का पूरा पूजन बड़े भाव से करिए जल का चिटा दीजिये रोली चावल मोली हल्दी जो भी आपके पास समर्पित करने के लिए पूजन की थाली में वह समर्पित करिए मीठे का भोग लगाई है और भोग लगाने के बाद में बड़े प्रेम से पांच कमल गटे पांच हल्दी की गठान पाच अमर बेल के तुकडे अमर बेल होती है एक लंबी सी बेल पेड़ों पर चलती है पीले कलर की जो की पूरे पेड़ पर छाही रहती है उसको कहीं पर भी डाल दिया जाए वो बढ़ती जाती है वो हमारे बंच्य की वरदी की वरदी के लिए स्विश्ठतम मानी जाती है पांच तुकड़े अमरवेल के पाँच अल्धी की घठान, पांच कमल गट्टे दोनों हाथ तुम्हें लेकर मा लच्मी से ब्रातना करते हुए उन सिकों पर समर्पित करकर जो घी का दिया लगाया है तुमने लच्मी जी के सीधे हाथ पर उसको उठा कर माता की आर्ति कर लीजिए जो तेल का दिया है जी का दिया वापिस रखकर आर्ति के बाद में जो तेल का दिया है चार wholly वहाला जो तुम जला कर रखी हो उसको पूरे घर में घुमा कर रूप रूप चतुरडशीे के दिन रूप चउध के दिन नरक्चउध के दिन हो रहे घर में कर सारे घर के दरवा-जेखोल कर बडे प्रम से घुमा कर मुख्चे द्वार के, बीच में जो घर से बाहर निकलने वाला द्वार है उसके ठीक बीचों बीच वो दिया चारवत्ती का रख देना चाहिए कुछ देर के लिए दरवाजे खुले रखना चाहिए पूरे घर में माता लचमी का स्मर्ण करते हुए श्री शिवाए नमस्तु भ्यम बोलते हुए दि मा जैसे हम दामोदर मास की कथा का रिस्पान कर रहे हैं कार्तिक मास की कथा को श्रवन कर रहे हैं जैसे हमने कार्तिक के महत्व को जाना है और उस महत्व को जाना कि लच्छमी भगवान शिव की आग्या से जाती है नरहन की आग्या से जाती है उसी तरह आप अमारे घर में शिव और नारेन की आग्या से विराजमान हो यह मा को प्रेणाम करिये बड़े भाव के साथ ऐसी ही यह रूप चतुर्दशी की पूजन का विदान है यह रूप चतुर्दशी की पूजन जो थाली अपने धन तेरस के दिन दिन रखी उस थाली को आप रात्री को हटा सकते हो दो बज़े से पांच बज़े तक होगी दो से पांच इसलिए रखी है क्योंकि उसमें तीन दिन की पूजन का विधान बताना एक दीपावली का पड़वा का फिर दूच का और हम तो निवेनन करेंगे प्रयास करिए अगर हो सके रूप चतुर्दशी का एगर दिन है नरक तारिक को रूप चतुर्दशी है नरक्च उदा से ताम तो प्रातन करें निवेदन करें आप से अगर हो सके शरीर में अगर बहुत रोग है और बहुत तकलिफ की जिंदगी चल रही है मतलब हर दो महीने में तीन महीने में कोई ना कोई दुख तुमारे सामने आकर खड़ उसमें बड़े प्रेम से कुई थोड़ा सा इत्र का अगर भाग मिल जाये और इत्र ना मिले तो पीला चन्द या लाल चन्द डाल कर अगर कहीं आउले का व्रक्ष हो फिपल का व्रक्ष हो और UEल पत्र का व्रक्ष जकाया पर थोड़ा सा वह लोटा जो घर से लेकर जाऊगे पातर लेकर जाऊगे रूब चतुर्डशी आपके दुखों को हरेगा परन्तु ये उपाय केवल एक रूप चतुरदशी के दिन ही होगा केवल रूप चतुरदशी के दिन ही होगा कई लोग इसको दीपावली के दिन भी करते हैं कई लोग इसको धंतेरस के दिन भी करते हैं पर ये उपाय रूप चतुरदशी के दिन क करे लुए गयोग मोगी उस समय पर जो चत्तुर्दाशिय यह वह प्रियोग कर सकते Q करक्वे यह माताल समी का पूजन करते हो देपावली पड़ ऐसा कोई घर नहीं संगा अधरम में यहां मातानी लच्मी का पूजन नहीं होता दीपावली पर, 31 अक्तुम्बर को, जब आप मा लच्मी का पूजन करोगे, माता लच्मी की जब पूजन करो, जैसी आप के पूजन होती है, जैसे आपके पूर्वच करते आए, जैसे आपके घर के ब्रहामन देवता, जैसे आपके नगर के ब धन्तेरस पर जो सिक्का रखा है थाली में वैसा की वैसा ही सिक्का आपने रूप 14 के दिन थाली में रखा है वही की वही थाली दीपावली के दिन भी पूजन में जैसी आप पूजन जमाते हो वैसे की वैसे ही जमाओ जैसे करते हो वैसे की वैसे करो पर साथ में वह पूजन के दिन भी वैसी की वैसी ही पूजन करना है आप अपनी पूजन जैसे करते हो वैसा करो पर साथ में वही कंकु चावल रोली मोली हल्दी साब चड़ा कर भगवान को बड़े प्रेम से जो सिक्के रखें हैं उन सिक्कों की पूजन वैसी की वैसी करना है जो दो दिन से आप कर तेकर और लच्मी जी के उल्टे हाथ की तरफ तेल नंबी बाती का अखंड लुव टील पर कायका आएगा घी का दिया दोनों तीप अखंड जलाना है जो रात्री को जलें इस सुभा तक वो जलते रहें ऐसा दीप पर ध्यान देना है और माता लच्मी की पूजन करकर जो सिक्के आपने रखे हैं उस पर पांच या साथ कमल गटे हल्दी की गठान अमरवेल के तुकड़े पर इस पूजन में आपको हरी मूँ खड़ी जो मूँ पुष्पो हो जो पुष्पाप के पास में हो लाल कलर का वो माता लच्मी को समर्पित करना है चावल सफेद नहीं पीले कलकर भगमन मता लच्मी को समर्पित करना है हल्दी और कूकू माता लच्मी को समर्पित करना है और मा को भोग लगा कर बड़े प्रेम से माता की आर् इम्रमाली की रातरी का 11 बजे के बाद 17.30 गैसरे सी बारी के बीच में प्रयास करना कि कि लचक के नीचे जा इतो पीपल या आउला किसी भी एक ब्रक्चपे नीचा रातरी के समय पर चागर, ऐक दीप अवस्य लगाना घी का और वापिस लोट कराकर प्रयास करना कि कोई एक सिख्गा कोई भी एक रुपिया दो रुपिया कोई भी घर में चारों तरफ घुमाने के बाद वह सिख्गा अपनी अलमारी में तीजोरी में या दुकान में जिसमें आप रख सकते हो उसको रखना फिर अगले वर्ष आप से बात करेंगे कि वो तीजोरी खाली तो नहीं होई बाबा ने भंडार भर कर रखा कि उसने भरा कि ना भर प्रयास करें लक्षमी पूजन का बस पूजन जैसे करते हो आपके जैसे ब्रामन ने बता दिया जैसे माता पिता ने बता दिया जैसे पूरवजों ने बता दिया जैसे घर में करते आयो वैसी की वैसी लश्मी पूजन करो ज्यादा डोंग प्रपंच में नहीं पढ़ना किस कुछ ने का ऐसा कर दो ना अपने आनंद के साथ आप लच्मी की साधरन पूजन जैसे करते आयो वैसी की वैसे करो बस वो सिक्के की पूजन आपको पांच दिन तक तरना तो दीपावली के दिन कौन सा दिन हो जाएगा तीसरा दिन पूर्ण हो जाएगा फिर पढ़वा के द एक दीवदान तुलसी के पोधे से थोड़ा सा दूर अवश्य करना चाहिए कई लोगों की आदत रती है तुलसी के गमले में ही दिया रख देते हैं और तुलसा महरानी पूरी कुमला जाती है अब तुमारी साज बेटी और कुर्सी पर उसकी साड़ी के पास में दिया धर दो अच्छा लगेगा बोले जमके बोले जरा नहीं लगे क्या काईगी वो मुझे जलाएगी क्या मुझे में आग लगाएगी क्या तोड़ा दूरी रखी कि कार्तिक महीने में तीन और एक तुलसा महरानी चार जगा पर अगर हमने जल समर्पित करा है तो यह जल हमारा खाली नहीं जाता यह जल हमको सुख और शांती और लच्छमी का नुबव करा ही देगा कि दामो दर्मास कार्तिक महीने में इस जल की बड़ी मात्वत कई लोग कते गुरुजी आपकी दिपावली पूजन विल्कुल सरल है एक सिक्का रखना है थाली में पूजन धन 13 से चालू करा रूप 14 पर करी रूप 14 14 से करी दिपावली पर पूज लिया और मालुम पढ़ अधिर आगया गोवर्धन पूजन दिपावली का दूसरा दिन खजाने का दिन पड़वा का दिन उस दिन फिर पूजन का विधान तो हमारा सास्त्र करता दूसरे दिन जब पूजन करो पाटा जैसा की लगा की लगा रहने दो जैसा कपड़ा विच्छा विच्छा रहने दो जैसी थाली रखी वैसे रखे रहने दो और गोवरधन पूजन वाले दिन भगवान गोवरधन नाजी का नाम लेकर माता लच्मी का समर्ण करकर फिर दो दीए लगाना है दो दीप अब की बार तेल का दीप नहीं आएगा दोनों दीए घी के लगेंगे और दोनों और पूजन रोजकरी वेसी की चण्दनन रोली मोली हल्दी जो भी हो फट बुजन करो केवल एक कमल गटा एक हल्दी की गठान और पुछ टप्र तुचडाअ सबसक्रिक्रों ब्दोद्दिय bonni ते जो रखें हैं उनी दोस्तना कर अपने घर जतने पूजन के सब प्रदोश्काल में करें सांसे लिए अ बाओव से निलाओं चार दिन की पूजन हुई गोवर्धन पूजन तक जब यम्हों डुटिया का आए दूज का दिन रहे और तूच के दिन फिर वही जैसी की जैसी पूजन करते आए हो जल का कोई स्थान जल का छीटा चंदन रोली मोली हल्दी और घी के दो दीप जो लगाए हैं दोनों दीप वहीं पर सिदे हाथ उल्टे हाथ पर और कोई कमल गट्टा नहीं चड़ेगा कोई हल्दी की गठान नहीं कोई अमरबिल का तुकड़ा नहीं जो जो सिक्के तुमने रखे हैं उस आट में उठाना है एक हल्दी की घ्ठान एक कमल गट्टा है कमर बिल का तुकड़ा लाल वस्त्र में उसको बांध कर दिया सांत में लेकर एक दीप महीं लगा रहे गा एक दीप सांत में लेकर जिस अलमारी में तीजोरी में आप från दर रख हैं अपनी लाकर अल्मारी खोल कर वो भूज इसłość है तुमने विराम के दिन की पांचुए दिन की जम्दुतिया के दिन की मातल लचमी से प्राथना कर कर कभरश्वर बाबा का नाम ले कर उसको पलमारी में तिजोरी में रगदो जो दिया लगाया है उससे वही उसकी आरती उतार कर बापिस उस दिये को अपने रगदो